तो students question number two in your class all children are wearing this suit मनलब यहाँ पे शू की पैर दिया आपको देखो तो यह कहा है कि आपके class में जो बहुत सारे children आप सब हो बच्चे यह ऐसे सूश पहनते हो तो each one has different shoe size यहाँ पे सभी की अलग-अलग shoe size दी है और number of children दिये है तो देखिए यहाँ पे जिसकी shoe size 12 है ऐसे 10 children है 1 shoe size वाले 14 children है और 2 shoe size वाले 3 children है तो यहाँ पे जो data collect किया है उसके basis पे यहाँ पे कुछ आपको questions पूछे है जिसके answer हमें बताने है तो first question है आपका how many children have 2 as the shoe size तो आपको बताना है कि ऐसे कितने children है जिसकी shoe size 2 है तो shoe size में हम देखेंगे यहाँ पे 2 और उसके सामने देखेंगे number of children कितने है 3 है तो हम answer write करेंगे 3 ओके एंड बी कोशन भी है यहाँ पे which shoe size is most common सबसे ज्यादा common shoe size कौन सी है तो आपको पता होना चाहिए कि वही सबसे ज्यादा number of children जितने भी वह shoe की size पहनते होंगे वह common होगे तो यहाँ पे देखें 10 14 और 3 तो सबसे ज्यादा number of children कितने है तो 1 for 14 है तो 14 के सामने यहाँ पे shoe size कौन से number की है 1 तो answer आएगा 1 C How many children have 12 as the shoe size? 12 shoe size वाले कितने children है? Then answer is 1010 तो 10 है आ गया न सबको? तो यह question 2 आपको textbook में complete करना है तो question number 3 Next A shopkeeper sells various flavor of ice cream on a day एक shopkeeper जो है वो अलग-अलग flavor की ice cream पूरे दिन में sell करता है यानि बेचता है Read the information given and answer the questions आपको यह read करना है और उसके बाद उसके जो questions कुछे है उसके answer आपको देने है तो यहाँ पर देखे फ्लेवर्स आपको दी है अलग-अलग flavors कौन-कौन सी है Strawberry, Vanilla, Chocolate and Mango है ना? और number of cons तो कितनी strawberry corn जो है वो दिन में बेचता है Vanilla कितने बेचता है, Chocolate कितने बेचता है और Mango कितनों बेचता है तो यह यहाँ पर total corn की number दिये है Strawberry, 38, Vanilla, 25, Chocolate, 43 and Mango, 20 तो यह पूरे दिन में इतने अलग-अलग flavors आइस्क्रीम की जो कौन से वो सेल करता है यानि बेचता है तो इसके basis पर यहाँ पर कुछ हमें questions दिये है जो हमें complete करने है Now see the first question Which flavor is most popular? सबसे ज्यादा कौन सी flavor popular है तो यहाँ पर हमें नहीं देखना जिसके number ज्यादा होते है वो सबसे popular और most होता है जैसे कि आपको यहाँ देखा था कि shoes में सबसे ज्यादा number of children किसने use किये थे तो 14 children ने one size use की थी ना तो इसलिए वो most common था और यहाँ पर क्या है? Most popular सबसे ज्यादा चॉकलेट है ना चॉकलेट आप सब भी जैसे जाते हो ice cream खाने तो आप सबसे पहले क्या मंगाएंगे चॉकलेट ice cream मंगाएंगे या पर चॉकोचेप्स या कॉन मंगाएंगे है ना चॉकलेट फ्लेवर सब भी को पसंद होती है How many people like strawberry flavor आपको यहां पर पूचा है How many people यानि कितने लोगों को strawberry flavor पसंद है तो strawberry यहां पर नाम दिया है तो हम strawberry देखेंगे और उसके सामने number of people पूचा है यानि यहां यह number देखेंगे 38 इसलिए यहां पर 38 आया है Which is like more Which यानि comparison चली रही है यहां पर कौन सी flavor सबसे ज्यादा like है Vanilla और mango तो vanilla और mango दोनों में से सबसे ज्यादा तो हम vanilla के number of people देखेंगे और किसके देखेंगे mango के Now vanilla के कितने है 25 और mango के कितने है 20 तो जिसके ज्यादा होते है वो सबको ज्यादा पसंद होता है Now vanilla 25 है 20 उसे कम होता है तो 25 vanilla flavor है इसलिए यहां पर हम राइट करेंगे vanilla ओके And how many cons did the shopkeeper sell in total उसने पूछा है कि shopkeeper ने total कितने cons sell किये है यानि बेचे है हम क्या करेंगे total कहा है that means हम 38 प्लस 25 प्लस 43 प्लस 20 सभी का total करेंगे ठीक है तो 8 प्लस 5 प्लस 3 66 प्लस 6 नीचे ठीक है 16 प्लस 6 नीचे 1 carry over लेके 3 प्लस 1 4 प्लस 2 6 6 प्लस 4 10 10 प्लस 2 12 25 तो 126 126 कहां से आया तो ये 38 प्लस 25 प्लस 43 प्लस 20 करके इसका total यहां पे कहा है इसलिए हमने सभी ice cream का total किया है ठीक है तो यह आपका question second, third यह आपको अपनी textbook में complete करना है ठीक है students खास करके ध्यान रखना यहां पे question समझना आप पहले तो यानि कौनसी फ्लेवर तो हम यहां फ्लेवर पर ही देखेंगे number नहीं कहा है आपको ध्यान रखना students number नहीं कहा है इसलिए यहां पे नाम लिखना है chocolate गलती से भी यहां पे chocolate जो है उसका number 43 ऐसा नहीं लिखना है क्यों यहां पे ऐसा नहीं पूछा है कि कौनसी मनलब कितने numbers सबसे ज्यादा most popular है यहां कहा है which flavor तो question को पहले समझना कि आपको क्या कहा है which flavor यानि flavor के में हम देखेंगे और यहां पे chocolate इसलिए हमने chocolate का नाम लिखा है second question में क्या कहा है आपको how many people like strawberry flavor यहां पे पूछा है कि कितने people like करते है strawberry flavor को इसलिए हमने यहां number of peoples यहां number of cons के according पता चलता है इसलिए हमने यहां पे strawberry जो है उसके सामने जो numbers है उसको write करना है त्यान रखना ठीक है which is like the more यहां पे कहा है कि which is like more यानि vanilla और mango आपको दो comparison यहां पे दो चीज़ दी है जिसमें से compare करके आपको बताना है कि vanilla सबको पसंद है या फिर mango तो अब हम क्या करेंगे तो हम vanilla के numbers देखेंगे और mango के numbers देखेंगे फिर हम decide करेंगे कि जिसके ज्यादा number है वो सबसे ज्यादा फैवरेट होता है सबका है ना इसलिए vanilla हमने write किया है यहां पे number नहीं करना है ओके तो यह आपका data handling जो है इसका question number one यह question number one question number two and question number three आपको complete करना है अपने textbook में ओके students thank you झाल geben झाल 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 थाsung तो